हाई एबरिवन वेलकम बेक टू माई चैनल और मैं हूँ शुश्मीता और आज मैं मनाने बाली हूँ परवेल की मसलीदार सूखी सबजी इसे आप रोटी के साथ खा सकते और यह खाने में बहुत ही रिस्ट लगता है तो चलिए इसे पनाना स्टाट रहे हैं सबसे पहले मैंने यह पर परवेल को काट लिया है और ऊपर का जो छिलका है उसे बीच-बीच से निकाल लिया है अब हम इसे पैन के अंदर दाल देंगे और यहा पर मैंने मस्टर ओल को अच्छी तरह से गरम कर लिया है साथ में हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और हाप त्मीट ने टी स्पून डालेंगे मैं हलदी पॉडर कफाउडर ड आमें इसे फ्राइ करना है पहला हम इसे मिला देंगे एक बड़ उसके बाद हम अगर आप चाहे तो बीच में इसे कभर भी कर सकते हैं ऐसे ही चलाते हुए मैं परवल को फ्राइ कर लूँगे और देखे एक साइट से फ्राइ हो चुका है अब हम इसे पलत लेंगे और दूसरे साइट से भी अच्छी तरह से फ्राइ कर लेंगे तो यहां पर आप देख सकते के परवल अच्छी तरह से फ्राइ भी हो चुका है इसे अब हम धीरे दीरे निकाल लेंगे इस रेसिपी में परवल को हमें थोड़ा अची तरह से फ्राइ करना है ताकि परवल अच्छे से सॉप्ट हो जाए तो इस रेसिपी का टेस्ट अच्छे से आएगा अब हम इसी तेल के अंदर डाल देंगे हींग हाप टी स्पून और एक छोटे चाम जीरा साबूत जीरा डालेंगे और इसे कुछ सेकंड्स के लिए फ्राइ करेंगे साथ में इसके अंदर एक सुखी मिर्ज डाल देना है तोड़के अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक बड़े साइस का प्याज जिसे मैंने बारी काट लिया है और प्याज को मच्छी तरह से भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए तब तक हमें इसे फ्राइ करना है देखे प्याज अच्छे से सौप्ट हो गया है अब हम इसके अंदर देर चमस डाल देंगे अद्रक लसुन का पेस्ट साथ में मैंने इसके अंदर दो हडी मीर्ज भी डाला है अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालूंगी क्योंकि मसाला जल रहा है मेरा इसलिए मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, आपको अगर जरूरत नहीं तो आप नहीं डाल सकते हैं पानी डालने के बाद अद्रक लसुन के पेस्ट को भी हमें फ्राइ करना है फ्यूश मिनिट के लिए क्योंकि इसका एक कच्छा पन रहता है इसमेल आता है तो जब तक यह चला ना जाए तब तक हम इसे फ्राइ करेंगे अब हम इसके अंदर डाल देंगे दो बड़ी सा इसका टमाटर चीशे मैंने चॉप कर लिया है टमेटो को भी हमें अच्छी तरह से फ्राइ करना है और यह जल्दी से फ्राइ हो जाए इसके लिए मैं इसके अंदर थोड़ सा नमक डालूंगी नमक डाल के इसे हमें फ्राइ करना है टमेटो जब तक गल जाए तब तक टमेटो फ्राइ हो चुका है अब हम इसके अंदर जो फ्राइ किया हुआ परवल था उसे डाल देंगे इसके अंदर और मसाला के साथ मिला लेंगे अब मैं इसके अंदर सारी सुखी दालए को कि एक एक करके डाल दूँगे सबसे पहले हमें डालना है इसके अंदर एक चमज हल्दी बावडर बावडर डालेंगे डिल ऐह आप से ढल दे और इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालके हम इससे फ्राई करेंगे पानी इसलिए डालेंगे प्रवल में हो जाया और मसाला लिए अच्छी तरह से पानी के लिए फ्राई करेंगे मसाला देख सकते फ्राइ हो चुका है अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे लेकिन पानी का मात्रा हम बहुत ही कम डालेंगे ज्यादा पानी इसके अंदर हम नहीं डालेंगे क्योंकि यह सुखी सब्जी है तो सुखी सब्जी के अंदर बहुत ही कम मात्रा में पानी जाता है तो बहुत ही कम पानी डालके मैं इसे मिला लूगी और इसे हमें पात से छह मिनिट के लिए कबय कर देना है या फिर या पिर अपंग न जाए तब तक आप इसे कबर करके पकाए तो मैं इसे कबर कर लूँगी कुछ दिर बाद इसका कभर हमें हटा लेना है और देखिए परबल एक दम पख गया है और ग्रेवी भी ठीक है तो हाई फ्लेम में हम इसे कुछ दिर मिला लेंगे ताकि अच्छे से सूख जाए पानी इसका इतना बचा है और इसके अंदर मैं डाल दूँगी एक चमच गरम मसाला पाउडर गरम मसाला पाउडर डाल के एक बर मिला लेंगे और हमारा परवल का सब्ची रेडी हो गया है इसे आप रोटी के साथ सर्प कर सकते हैं यह खाने में बहुत ही अच्छा लगता है इसे आप अपने घर पे ज